हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्लास टेंथ की मैथ से चैप्टर 4 क्वाड्रेटिक इक्वेशन के एक्सरसाइज 4.3 से एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन नंबर 8 है। इस वीडियो में मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको क्वेश्चन सही से समझ में आए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 8 है, A train travels 360 kilometer at a uniform speed. If the speed had been 5 kilometer per hour more, it would have taken 1 hour less for the same journey. Find the speed of the train. तो यहाँ पर हमें डिस्टेंस दिया गया है, टाइम का डिफरेंस दिया गया है और 5 किलोमीटर मोर दिया गया है। हमें ये बताना है कि ट्रेन की स्पीड कितनी होगी। तो पहले हम राइट कर लेते हैं solution. We have total distance 360 kilometer, ठीक है, डिस्टेंस हमें कितना दिया है 360 किलोमीटर। अब यहां से देखो, हमें पहले तो स्पीड को लेट करना पड़ेगा। Let the uniform speed of train is equal to x kilometre per hour, ठीक है। ट्रेन की यूनिफॉर्म स्पीड कितनी है, x kilometre पर आवर है। तो जब ट्रेन की स्पीड इतनी है तो टाइम कितना होगा? देखो, time is equal to distance upon speed, ये फार्मूला होता है, time is equal to distance upon speed. तो इस केस में जो टाइम टेकन होगा वो कितना होगा, time taken is equal to distance आपको दिया गया है 360 किलोमीटर और स्पीड आपने माना है x kilometre, तो ये आपका हो जाएगा टाइम और ये आवर्स में होगा, किस में होगा, आवर्स में होगा, ठीक है। अब जो ये कंडीशन है कि 5 किलोमीटर इंक्रीज कर रहा है, 5 किलोमीटर मोर हो रहा है, तो उस केस में क्या होगा, if the uniform speed of train is 5 kilometer per hour more, then new uniform speed is equal to x plus five. देखो ये बढ़ रहा है, पहले ये था तो इसमें ये ऐड हो जाएगा, means x plus five kilometre per hour हो जाएगा। कितना हो जाएगा? X plus five kilometre per hour. तो फिर टाइम का क्या होगा, है ना, तो नया टाइम क्या हो जाएगा, देन टाइम टेकन। देखिए टाइम टेकन का फार्मूला वही होगा, डिस्टेंस अपान स्पीड। तो डिस्टेंस तो सेम ही है भाई, डिस्टेंस चेंज नहीं होगा, तो वो हो जाएगा 360, लेकिन स्पीड इस बार बदल गया, x प्लस फाइव हो गया, तो ये हो जाएगा x प्लस फाइव। ये टाइम जो होगा वो आवर्स में होगा, किसमें होगा, आवर्स में, ठीक है। अब एक चीज मैं आपको बताता हूं, हम यहाँ पर इसको इस्तेमाल करेंगे और इसको इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, टाइम टाइम को इस्तेमाल करेंगे। देखो जो टाइम डिफरेंस का फार्मूला होता है वो होता है T one minus T two is equal to time difference. क्या चीज? Time difference. लेकिन कभी कभी होता है T two minus T one time difference. अब देखो कैसे पहचानेंगे कौन पहले आएगा। देखो जिसका स्पीड कम होगा उसी का टाइम ज्यादा होगा, जिसका स्पीड कम होगा उसी का टाइम ज्यादा होगा। देखो यहां पर स्पीड है x किलोमीटर, यहां पर स्पीड है x प्लस फाइव, यानी कि पांच और बढ़ गया, तो ये जब स्पीड ज्यादा हो रहा है तो ये टाइम कम होगा, ये स्पीड कम है तो टाइम ज्यादा होगा, तो मतलब इससे इसको माइनस करेंगे, ठीक है, इससे इसको माइनस करेंगे। आपको यही पहचानना है किस टाइम से किस टाइम को माइनस करें। जिसका स्पीड कम होगा उसका टाइम ज्यादा होगा, यहाँ पर स्पीड कम है तो ये टाइम ज्यादा होगा, यहाँ पर स्पीड ज्यादा है तो ये टाइम कम होगा, तो इसमें से इसको माइनस करेंगे। ओके, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, देखो जो टाइम डिफरेंस है वो वन का है, टाइम डिफरेंस वन का है। यहां पर जो है हम ये वाला फार्मूला इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पर टी वन ज्यादा है, कौन ज्यादा है, टी वन ज्यादा है, तो मीन्स ये हो जाएगा 360 upon x minus 360 upon x plus five. Difference कितना है, वन का। कितना डिफरेंस है, वन का। तो इतना आप राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आगे सॉल्व करेंगे। देखो यहाँ पर इतना सॉल्व कर लिया, अब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा, तो ये हो जाएगा 360 x plus five minus 360 into this x, और यहाँ पर हो जाएगा x into x plus five is equal to one. अब जब इसको अंदर मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये हो जाएगा 360 एक्स प्लस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे five zero zero, five six जा थर्टी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, एटीन, ठीक है, और ये हो जाएगा माइनस थ्री सिक्सटी एक्स, ये और ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये अंदर मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा x square plus five x is equal to one. अब ये क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा तो इधर बचेगा एटीन हंड्रेड और इधर हो जाएगा one into x square plus five x, ठीक है। तो वन से किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करोगे रिजल्ट वही मिलेगा, तो कोई जरूरत नहीं है राइट करने की। ये उधर चला जाएगा तो ये हो जाएगा X square plus five x, और ये प्लस था तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, 1800 इज इक्वल टू जीरो। अब देखो हमें इसे फैक्टराइज करना है। सबसे पहले ये पता करना होगा कि 1800 के फैक्टर क्या होंगे जिनका सम या डिफरेंस जो है वो 5 आए। तो हालांकि इनको प्राइम फैक्टराइज करेंगे, 1800 डिवाइड बाई 2, 2 नाइन जा 1800, 2 फोर जा 8, 2 फाइव जा 10, 2 टू जा 4, 2 टू जा 4, 2 फाइव जा 10, अगेन ये 3 से कटेगा, 3 सेवन जा 21, 3 फाइव जा 15, अगेन 3 से 3 टू जा 6 एंड 3 फाइव जा 15, ये 5 से कटेगा, 5 फाइव जा 25, 5 वन जा 5। अब यहाँ पर देखो करेंगे क्या, अम, देखो इनको और इनको आपस में मल्टीप्लाई कराएंगे, 5 थ्री जा 15, 15 थ्री जा 45, यानी कि 5 इंटू थ्री इंटू थ्री, तो ये हो गया 45। बाकी जो बच गया ये और ये, तो इनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, 5 into two into two into two, तो यहाँ से हमें मिलेगा 40। तो ये दो हमारे फैक्टर बनेंगे, एक बनेगा 45, एक बनेगा 40। कैसे मैं चेक करा के दिखाता हूँ। अगर हम 45 इंटू 40 करेंगे तो मिल जाएगा हमें 1800, आप मल्टीप्लाई करके देख लेना। और जब हम 45 माइनस 40 करेंगे तो हमें मिल जाएगा 5। क्या मिल जाएगा, 5 मिल जाएगा। तो यानी एक फैक्टर क्या हो गया, एक फैक्टर 45 और एक फैक्टर 40। क्लियर। अब जब इतना मिल गया तो हम फैक्टराइजेशन ट्रिक से करेंगे। किससे करेंगे, फैक्टराइजेशन हम ट्रिक से करेंगे। अगर आपको पूरा वीडियो देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। ट्रिक से कैसे करेंगे वो देखो, ऐसे यहाँ पे दो ब्रैकेट लगा देंगे। अब यहाँ पे वेरिएबल x है तो यहाँ भी x और यहाँ भी x राइट कर लेंगे। जब ये वाला साइन प्लस हो, ये वाला साइन माइनस हो, तो बड़ा वाले साइन के साथ प्लस साइन आएगा और छोटा वाला माइनस आएगा। फिर से देख लो, अगर ये वाला साइन प्लस है, ये वाला साइन माइनस है, तो बड़ा फैक्टर प्लस होगा, छोटा फैक्टर माइनस होगा। बड़ा फैक्टर कौन है, 45, वो हो जाएगा प्लस, और छोटा फैक्टर क्या है, 40, ये हो जाएगा माइनस। ठीक है, तो यहां से x की वैल्यू क्या आ जाएगी, देखो ये आ जाएगा माइनस फोर्टी फाइव और ये आ जाएगा plus forty. Minus forty five negative value है, इसे नहीं लेंगे, इसे रिजेक्ट कर देंगे। Since negative 45 is rejected, we take 40 kilometer per hour. क्या लेंगे, 40 kilometre पर आवर। तो जो इसकी, अ, यूनिफॉर्म स्पीड हो जाएगी, therefore the uniform speed of train is 40 kilometre per hour. ठीक है, तो ये हमारा आंसर होगा इस वीडियो का। तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।